दोस्तों मेरे पास एक डाउट आये कल डाउट में एश्वोडन ने मुझे ये पूछा है कि सर मुझे ये नहीं समझा रहा है कि मैंने एक्जाम फ़र्म तो बर रखा है लेकिन दोनों गुरूप अटेंट करूँ या केवल सिंगल अटेंट करूँ तो सर प्लीज आप मुझे इस पर गाइड करिये तो ये वीडियो है आप सभी के लिये जितने भी ऐसा एक्षोडेंट हैं जिनको ये डाउट है तो ये वीडियो आप सभी के लिए सर सबसे पहली बात ये जो डिलिमा है इस टाइम पे नहीं आनी चाहिए अगर ये डिलेमा इस टाइम पर आ रही है तो sir कहीं न कहीं आप जो दूसरे ग्रूप को ले करके आप confused हो अगर आपके मन में ये डिलेमा है कि मैं दोनों ही ग्रूप clear इस टाइम पर नहीं कर पाऊंगा sir this is deciding time और आपको ये decide करना पड़ेगा question कुछ आपको decide करना पड़ेगा मेरे हिसाब से मेरे हिसाब से अगर मैं आपके जगा पे होता तो मैं एक ग्रूप को skip कर देता जो second group मैंने सोच रखता है मैं उसको skip कर देता और मैं केवल only one group में focus करता जो पहला group है उस पे मैं केवल focus करता sir उस पे focus करने का फायदा क्या है focus करने का फायदा यह है कि एवल अगर आप एक group पे focus करते हो तो आपके जो syllabus के तयारी है come time में और अच्छे से हो सकती है बहुत अच्छे से हो सकती है जो चीज़ें आप नहीं कर सकते थे with both groups आप single group में सब कुछ कर सकते हो both group में आपके syllabus और जादे हो जाएंगे already आपका एक group का भी syllabus अच्छा खासा है दोनों group में syllabus आपका और अच्छा खासा हो जाता है और अगर आप इस time पे इस dilemma में हो तो ये चीज़ें अच्छी नहीं है आपको कहीं न कहीं इस dilemma को हटाना पड़ेगा और आप मेरे ही साब से single group के आप त्यारी करो अच्छे त्यारी करो देखो नया इस time पे कोछी चीज पढ़ने का time नहीं है तो जो चीज़ें आपने कर रखी है वही चीज़ें करो और अच्छे से करो क्योंकि exams में जब आप जाओगे तो आपको वहाँ पे सोचने का time नहीं मिलेगा वहाँ पे आपको तीन घंटे मिलेंगे और तीन घंटे में जो भी आपने पिछले कई महीनों से पढ़ाई कर रखी है वो स्थारी पढ़ाई का exams होगा और उसी से आपका result बनने वाला है तो जो तयरी आपकी करनी है बहुत ही अच्छे से करो previous attempts के papers आप solve करिए mock test papers देने का time है इस time पे mock test papers आप जरूर attempt करिए सर इस time पे अगर आप mock test papers नहीं attempt कर रहे हैं बहुत बड़ी गल्दी कर रहे हैं mock test papers आपको pass करा सकता है mock test papers अब अभी से आप देना शुरू करो mock test papers आप attempt करना शुरू करोगे आपको आपकी खुद की कमियाश पता चलेगे आपको पता चलेगा कि कौन सी area's है जो कि मीरी weak है मुझे नहीं पता है तो वह area's आप improve करना शुरू करोगे कौन सी एरियास आप पॉलरी कवर कर चुके हो वो एरिया ठीक है वो तो ठीक है कोई दिक्कत नहीं उसमें आप लिखी लोगे लेकिन वो जो एरियास जो की अच्छी नहीं है जिसमें आपको improvement के जुरुत है वो आपको पता कराएगा mock test papers केवल पढ़ने से नहीं हो पाएगा आपको लिख करके mock test papers solve करना पड़ेगा mock test papers आप attempt करिए mock test papers आपको बिल्कुल pass कराएगा अगर मैं परसनल ही बताओ ऐसे बहुत सारे students मेरे पास से message करते हैं कि sir मुझे तैयारी तो बहुत अची थी मेरी तैयारी बहुत अची थी लेकिन दिक्कत क्या हो ही मेरे number नहीं आए मैं उनको एगी बात बोलता हूँ sir आपने written practice नहीं करें आपने mock test papers solve नहीं करें mock test papers solve करना बहुत important है इसलिए मैं बार बार फोकस करके चिला चिला के बोलरों कि mock test papers solve करिए बहुत जादे improvement होने वाली है आपके exams में दूसरी बात previous attempts के papers उसको आप जरूर देखें कभी आप य तो important topics कौन से आपको touch करना है वो आपको पता चल जाएगा RTPs बिल्कुल आप solve करिए इतनी चीजें आपको बिल्कुल करनी करनी है साथ में आपको जो revision है कम से कम 3-4 बर revision तो आप बिल्कुल करिए तो अगर आपको अभी भी यह dilemma है कि मुझे single group देना है या मुझे both group देना अगला जो attempt आएगा उसमें आप दूसरा देना कोई दिक्कत नहीं है तो यह है आपका deciding time और इस time पे कुछ न कुछ आपको decide करना पड़ेगा तो बिल्कुल I hope कि आपको इस video से कुछ न कुछ clarity मिल गई होगी video share करिए आपको दोस्तों के साथ में जो भी इस dilemma में है और उनक करिए अगर आप नए है सब्सक्राइब करिए and hit the bell icon मिलते हैं अगरी video तब तक लिए take it and bye